मित्रों अगर ये वीडियो पसंद आया है तो आपसे आगरे है कि ट्रू मीडिया चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और हाँ सब्सक्राइब बटन के बराबर में जो भेंटी का निशान है उसे अवश्य दबाएं ताकि लगातार आपको वीडियो मिलती रहे इस वीडियो को लाइक और स्टुर करना न भूलें निराला जी अपने आपको स्वर्सती का पुत्र कहते थे उन्होंने घोसित कर दिया था कि मैं स्वर्सती का पुत्र हूँ और मेरा जनन दिन जो है वो स्वर्सती जो जिस दिन मनाया जाता है स्वर्सती पूजन के दिन ही मेरा जनन दिन हो सकता है इसके अलावा तो मैं कभी पैदा हो ही नहीं सकता हूँ वो ऐसा अपने अपने उन्हें एक तरह से डिकलियर कर दिया था तो ऐसा ही एक आयोजन था उस उसर पे मैंने गीत लिखा था रितु बसंती रंग बसंती में सबको रंग डाला निराला तू थारे बड़ा मत वाला निराला तू थारे बड़ा मत वाला रितु बसंती रंग बसंती में सबको रंग डाला निराला तू थारे बड़ा मत वाला प्यार किया तूने अक्षर से हिंदी का स्रिंगार किया प्यार किया तूने अक्षर से हिंदी का स्रिंगार किया धन्य हुआ वह देशकाल जिस में तुमने अवतार लिया कविताओं के ग्यान दीप से कविताओं के ग्यान दीप से तुने किया है उजाला निराला तू थारे बड़ामत वाला और निराला जी के लिए सब्द कितने मायने रखते थे या पहले के लोगों के लिए सब्द का भी कितना मतलब होता था उसके प्रत उनकी कितनी आस्था होती थी एक बार वो कहीं जा रहे थे एक बुड़ी औरत सड़क के किनारे सबको पता है पत्थर तोड़ रही थी उसके बारे में उनके मुझे सब्द निकल गया तो मा सब्द निकल गया तो रुख गये वो कि अपनी अगर मा इसको मैंने कह दिया है तो अब ये पत्थर कैसे तोड़ेगी सड़क के किनारे कैसे रहेगी उस चीज को थोड़ा सा दो लाइन में रखा है वाने याद मुझे आता है अकसर बूढी हड़ी पास में पत्थर मा की मूरत देख के उसको तूने गले से लगाया निराला तू थारे बड़ा मत वाला निराला तू थारे बड़ा मत वाला रितु बसंती रंग बसंती में सब को रंग डाला निराला तू थारे बड़ा मत वाला और थोड़ा आज के समय पे सामाजिक चिंताओं के बिन क्या ताली क्या जै जैकार सामाजिक चिंताओं के बिन क्या ताली क्या जै जैकार सब्दों के प्रति भाव नहीं तो कुछ भी लिखना है बेकार सब्दों के प्रति भाव नहीं तो कुछ भी लिखना है बेकार और कभी बनना है आसा बनना कठिन निराला निराला तू थारे बड़ामत वाला निराला तू थारे बड़ामत वाला मित्रों अगर ये वीडियो पसंद आया है तो आप से आगरे है कि True Media चैनल को सब्सक्राइब अबश्यकरे और हाँ सब्सक्राइब बटन के बराबर में जो भिंटी का निशान है उसे अवश्य दबाएं ताकि लगातार आपको वीडियो मिलती रहे इस वीडियो को लाइक और शेयर करना न भूलें